मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ दूसरा पित्त का हिस्सा बहुत क्लियर है एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि घी जादा खाएंगे पित्त आपका हमेशा सम रहेगा और जादा घी खाने का जो समय है वो बारिश के दिनों में और ये जो घर्मी के दिन होते न उस समय घी जादा खाईए ताकि पित्त को कंट्रोल करके रखे और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्ध के अभी ये जितनी बात है आप सोचो कितनी सरल है बस हमें अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करना है जीवन शैली में बदलाव से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेगे दुनिया में उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चलेगे तो ये तीन चीज़ें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चले अब और दूसरी चीज़ों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके आसपास हैं और आपके वात पितकफ ती मिया का सबसे बड़ा ओशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे बड़ा ओशदी के रसोई घर है अब दुरभागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला वहां मसाला कुछ नहीं है सब ओशदी है मसाले का और ओशदी का अंतर मालूम है ये मसाला तो शब्द ही भ उस गया ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित ते जब मैं पढ़ता हूँ तो जब तक मुगलों का राज्जी रहा तब तक मसाले शब्द का बहुत उप्योग है मुगलों के राज्जी के पहले एक भी जगे किसी भी शास्तर में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुशृत में कहीं मसाला नहीं है बागवटकी कहीं मसाला नहीं है पुराने जितने लेखक हुए है न दस्वी शतावदी के पहले के कही भी किसी ने मसाले शब्द का इस्तेमाल ही नहीं किया हर जगे है तो औशदी है औशदी जीरा औशदी धनिया औशदी ये औशदी के रूप में हैं तो इनकी जो प्रॉपरटीज हैं रसोई घर की औशदीयों की ये सब आपके चिकित्सा के लिए हैं अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने जो हमारी दादी हैं नानी हैं उन्होंने अपनी अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया सबजी बनाना तो क्या-क्या डालना जीरा चाहिए धनिया चाहिए हींग चाहिए मात्रा कितनी-कितनी चाहिए व सुबह सुबह, दुपहर को पित जादा होता है, शाम को कफ जादा होता है, तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है, तो 24 गंटे में जो बात पित कफ उपर नीचे होता रहता है, तो सबजियों में उसी के हिसाब से ओशदिया डाली जाती है, जैसे दुपहर की सब्जी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सब्जी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सब्जी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक दिन मैंने दादी से ठीक है उसकी माने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकित्सा पर तब मेरे समझ में आया कि अजवाइन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज़ है तो वो अजवाइन है और दुपहर को पित बढ़कता है आप जानते हैं और वो स्वावा विक्या क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़कना ही चाहिए तो उस समय अजवाइन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाइन की जरूरत होती है पित्त को सम पे लाने के लिए तो भारत में ज़्यादातर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाइन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठ्ठा उसमें भी अजवाइन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीजें हैं ज़्यादा तर अजवाइन गरस्त होती हैं या अजवाइन से बनती हैं क्योंकि पित्ट को समपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे हैं वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे हैं हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम GDP का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फॉर्मूले से GDP निकलता है इस देश का तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि GDP में आप विचित्र विचित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो GDP का हिस्सा है अगर चोरियां बढ़ी डकेतियां बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो GDP बढ़ेगा और प्रधानमंत्री छाती ठोक के कहेगा मेरे जमाने में GDP 10% से उपर बढ़ गया पुलिस का खर्च बढ़ गया मने चोरियां बढ़ गई डकेतियां बढ़ गई अत्याचार बढ़ गई अनाचार बढ़ गई तो GDP बढ़ गया तो क्या बड़ी बात है तो हमारे जो GDP के calculation है बड़े विचित रहें इसमें चोरी हो डकेती हो लूट मारी हो तो GDP बढ़ेगा लेकिन माताएं बहने घर में जो करती रहती है वो GDP में है यह नहीं calculation ही नहीं है उसका भारसरकार कोई calculation नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड बना दिये तो GDP बढ़ा के नहीं तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि calculation नहीं है किसी माने दाल की बड़ी बना दी 5 किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना आपका मन क्या कहता है बुद्धी क्या कहती है बढ़ा के नहीं बढ़ा किसी ने बड़ी बना दी, किसी ने पापड बना दी, किसी ने कुछ बना दिया, किसी ने गोंद के लड़ू बना दी, किसी ने मावे का कुछ बना दिया, तो GDP तो बड़ी रहा है, लेकिन हम calculate नहीं कर रहे हैं उसको, क्योंकि अंग्रेजों के यहां महिलाओं का किया हुआ का काम महत्त का नहीं माना जाता अंग्रेजों के यह जो अंग्रेज जात है ना दुनिया में यह महिलाओं के किये हुए काम को काम ही नहीं मानते आपको मालूम है 2000 साल यूरोप में महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा और आज भी है यह कई देशों वह मानते ह नहीं कि इनका कोई काम काम है क्यों वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते हैं हां यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है प्लैटो वो कहता है कि इस्त्रियों में आत्मा ही नहीं होती आत्मा सिर्फ पुरुषों में होती है तो इस्त्री जो करे वो बेकार है पुरुष जो कर हो गए सोचना विचारना बंद हो गया तो हमने भी वह मांल या मैं अभी इसको बदलना चाहता हूं और मैं ये समझना चाहता हूं और समझाना चाहता हूं कि इस्तरियां जो कर रही है वह किसी डॉक्टर से कम नहीं बस अंतर इतना है कि डॉक्टर को आप फीस देकर उससे एडवाईज ले रहे हैं हमारी दादी नानी फोकट में वो ये एडवाईज दे रही है धनिया खाओ, जीरा खाओ, और ये अजवाईन खाओ, आपके पेट की गैस खतम हो जाएगे और ये साले तीन हजार साल से वैसे का वैसा ही है अजवाईन खाओ, तो गैस खतम होती ही है कभी भी आप करके देख लो आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में, एसिरिटी की तकलिफ हो आज से शुरू कर दो आप खाना खाया, तो उसमें ध्यान रखो अजवाईन जादा रहे दाल में, सबजी में वगरा वगरा और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो खाना खतम करते ही थोड़ी अजवाईन खालो अजवाईन ज़्यादा तकलिफ ना कर दे, उसका बैलेंस है काले नमक के साथ तो थोड़ा अजवाईन और काला नमक मिला के हर खाने के बाद खा के देख लो तीन दिन में ना आपकी गैस बंद हो तो आप जो कहो मैं हारने को तयार ये गारंटी मैं नहीं दे रहा हूँ ये गारंटी अजवाईन दे रहे है मेरी गारंटी नहीं है अजवाइन के गारंटी तो वो कहते हैं बागवट्ट जी कि पित्त को सम रखने के लिए हमारे रसोई में घी के बाद जो दूसरी चीज है वो है अजवाइन दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें